हलो मिलिटी और इंजीनियास तो कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ कि आप लोग अच्छे एवन सुवस्त होंगे और मैं आज फिर से आप सभी लोग के बीच एक नम्रों के साथ आया हूँ तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा आपको हैचिंग में प्रॉब्लम होता है तो आप इस वीडियो को जूरूर देखो आपको 100% समझ में आएगा लास्त मुझे कॉमेंट सेक्षन में आप लोग कॉमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगेगा तो चलिए दोस्तों बिना देर को वीडियो को सुरू करते हैं चलते हैं हम लोग अपने आटोकैट की दुनिया में तो एक बाब फिर से मैं आप सभी लोग का तहें दिल से स्वागत करना चाहता हूं हमारे स्ट्रीपी चैनल में तो दोस्तों जैसा कि आप लोग डिस्प्ले पे देख पा रहा हूंगे हम लोग आज चुके हैं अपने आटोकैट की दुनिया में कि चوسब्स इंग का तो चलिए हम लोग आप जानेंगे हैसब कर्ते हैं इससे चीज़ को हम लोग परकेगे तो हैसिग को सेड़् है जिसका यूज श हम लोग किसी भी ड्रोइंग को खुपसूरत बनाने के लिए लिए करते हैं जैसे कि हम लोग plan को draw करते हैं अगर plan में मुझे brickwork को sow करना है तो वो possible है only hatching के कारण और किसी भी कारण से आप ब्रीक वाक को sow नहीं कर पाओंगे वहाँ पर तो चलिए मैं आप लोगो को hatching का यूज यहां पर बताता हूँ तो command जो हो जाता है, hatching ओ जाता है और उसका shortcut की तो आपको कीवर्ट काूड करने इंटर या स्बसक्रव करेंगे मेरे सामने यह ऑपर में टूलबॉक्स यहां पर ओपन हो चुका है जैसा की आफ रगार Алगे वो तो चलिए भोकडेंगे क्यों तो देख भी पार होंगे यहां पर पिक इंटर्नल पॉंइंट का ओप्शन आधे रहा है तो फिक पॉइंट का मतलब मैं आप समझा देता हूं तो फिक पॉइंट का मतलब हुआ कि आप किसी भी एरिया को सेलेक्ट करते हो एक प्लेश से दूसरे प्लेश तक तो अगर आप उ कर सकते हो जैसे यहां पर देख सकते हो जहाँ कि रोग सकते हो सेमने कर सकते हो प्रिक कर प्रेटर्ण में जैसे ही क्लिक करोगे तो पैटर्ण पे हम लोगों को चार ओप्षन यहां पर मिलता है तो जिसमें की सॉलिड ग्रेडियंट पैटर्ण यूजए डिफाइन तो चारों का मतलब मैं आप लोगों समझा देता हूं तो वो कलर हम लोगों का यहां पर आएगा फिर हम लोग आगे आते हैं तो यहां पर पैटर्ण इसमें बाइदी डिफॉल्ट सेव रहता है क्योंकि आप पैटर्ण में हम लोग जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो जैसा ब्रिक आप रियल लाइफ में देखते हो उसी तरह का ब्रि प्रिफर्ट जो पैटर्न था उसको अम लोग ऐसे ही रहने देंगे फिर अब लोग आगे बढ़ते हैं तो यहां पर देख सकते हो कि दो इसमें बाइदी लेयर दिया गया है दोनों में कलर ही आपको मिलेगा तो पहला जो बाइदी लेयर है आपको यहां पर छोटा सा जो फी कर लेता उंदु result क्लिए तो हम अंदरी के लिए यहां पर रेड क्लर को छूच कर लेते हैं तो अभी मैं आप लोग को संज देता हूं अब आता है matching transparency का मतलब मैं आप लोगों सम्झाद देता हूं तो आप matching को कितना show करना चाते हो इसको blood type का show करना चाते हो या हलका चाते हो उसको ज्यादा show करना चाते हो तो यह यहां से आपको option मिल जाते हैं यहां पे आप जो भी value डालोगे तो उतना value पे आपको प्रांस्पेरेंसी दिखने को मिल जाता है फिर आता है नेक्स्ट जो आता है एंगल आता है तो आप एंगल मतलब हैचिंग को कितने एंगल पर रखना चाहते हो तो यहां से रख सकते हो फिर आगे जो ऑप्शन आता है यह हम लोगों का स्केल का ऑप्शन आता है तो आप हैच सेट सेट कर सकते हो कि आप किसी भी ऑबजेक्ट को एक दूसरे से मैंच कर वा सकते हो जैसा कि मैंने आपको मैंच प्रपर्टी के बारे में पहले भी बताया है और फिर यहां पे जो लास्ट आप्षन आता है वह है है close hedge creation तो यहां से आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो मेरे सामने तो यहां से hatching जो है खत्म हो जाएगा तो हम लोग पूरा यहां पर toolbox को जान लिया है अब मैं आप लोग को तो बताता हूं कि हैचिंग का यूट कैसे करेंगे, तो डिस्प्लेश पे आपको जैसा कि देख पा रह PayPal मैंने यहां पकुछ ड्रोइंंग उपने से बना के हम लोग इसी के अनदर हैचिंग टिशन को ले जाना है और कुसट जैसे घंच को की मेरे सांब कि video क्लिया है तो इसके आंदर रहा है write कि This फूर कर देना है तो जैसे हिकने तो इसके आंदर हम लोग का एंधे हो चुका है अब मैं आप लोग को दिखाता हूं कि कि हैसिंग है मेरा यहाँ पर क्रिएट हुआ है और हाई करदा का जा है अंदर को isvas करना है जूम जैसे ही करें तो यहां पर आप मैं आप लोग को ड्रैग करके दिखा देता हूं फिर यहां पर देख सकते हो कि अंदर जो भाग है हम लोग का रेड कलर यहां पर आ चुका है और आप लोग को मैं और जूम करके दिखा देता हूं तो यहां पर देख सकते हो कि हम वही color hatching यहां पर हो रहा है इसको भी zoom जब करेंगे तो वही चीज हम लोगों को दिखने वाला है तो मैं इस rectangle का color change करना चाहता हूं तो color change करने के लिए आपको क्या करना है पहले hatching से बाहर आना होगा तो hatching से बाहर आने के लिए escape को press कर लेना है escape को जैसे हैंने जीसाहिं प्रेस करेंगे हम लोग यहां पे hatching से बाहर आ चुक थे लिए अउडरगों यहां पे लगे ले देखना तो opening तो यह होता है है यूज फिर दोस्तो अब हम लोग को मानों कि इसके अंदर है consig करना हो तो इसके अंदर भी thinking करने के लिए क्या करेंगे इसके अंदर कि क्लिक करेंगा तो थोस्तों अब हम लोग एक और ट्रोम को हैसिंग करते हैं उसको हम зрick के जगता को दूसरा चीद का हैचिंग करता है तो फिर क्या करना है बार आ JCए में फिर से हो जाना है तो मांनो को है अब मानलो हम लोगों को हैचिंग जो करना है यहां पर हॉनी का हैचिंग करना है तो हॉनी पर क्लिक करेंगे हमी पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहां पर देख सकते हो कि मेरे सामने यहां पर हैचिंग आ चुका है हम यहां पर कलर जो है कोई और ले लेते हैं कलर तो यहां पर अब देखेगा अब हम करने के बाद हम लोग की अलोग Гझा सब्सक्राइब स्ट व्यसका करना है है क्या इदिट करेंने सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर कुछा जारा है कि आप गजेक्ट कौन सा चूच करना चाहते हो तो माल लो मुझे इसी हैचिंग का इडिट करना है तो इसको सलेक्ट करेंगे जैसे ही सेलेक्ट एंग तो हमारे सांडे कुछ यहाँ पे टूल बॉक्स open हो चुका है तो अब मैं आप लोगों को इसके बारे में बता देता हूँ तो यहाँ पे जो है तो पहला आता है प्रिडिफाइन में प्रिडिफाइन में 누भो यहां से औल रेड़ी यह अपने से इसमें कुछ आदल बदल भी कर सकते हो और कस्टम में आप अपने से क्रियेट कर सकते हो तो जो है यहां पर इसको ऐसे ही रहने देंगे फिर आप चाहते हो कि इस पैटर्न को हम लोग हम लोग चैनल करना चाहते हैं अलवान के चलो बॉक्स से हटाके हम लोग प्राश करना चाहते हैं यहां पर नोग क्रॉस कर देथे हैं क्रॉस को यहां पर न देख सकते हो कैंतों वह हैं तो मुझे एह रखणा है तो से एक करेंगे तो यहां पे चुका है थैसा कि मेने हैं आप लोग को पाल में माने आप लोग को पता दिया कि आप सकते हों ये उद्लड करेंगे तो यहां से पिक पॉइंट आ जाता है यह सब संझाने का आपको जबूरत नहीं पड़ना चाहिए तो मैं आप लोग को इस चीज के बारे में बता देता हूं तो यहां पर नॉर्मन में जैसे करेंगे तो यह आप लोगो को यहां पर करना चाहते हों इंटर्णल में एक सर्केल करना चाहते हो फिर यहां पर जैसे सेलेक्ट करेंगे तो वो जो है option वहाँ पे खुद ले लेगा तो हम लोग ने दो सरकी यहां पर ड्रॉ किया इसलिए हम लोग का यहां पर नहीं लेगा तो यहां पर यहां से आप पतला च्वटा कर सकते हैं यहां पर करेंगे तो यह लोग का यहां पर हैंचिं को senior म और नह अपर नहीं है आप हम लोग को सेंपल इडिकार सकते हैं तो दोस्तों यहां लोग की एक हैटिंग पर चोटी सी विडियो तो I think आप लोगो को समझ में आया होगा कि hatching क्या है, hatching को कैसे use करते हैं, hatching को क्यों use करते हैं, तो इन सबी चीज को हम लोग जाने हैं इस वीडियो में, तो next वीडियो में मैं आप लोगो को एक plan पे hatching करना बताऊंगा, वहाँ पे आप लोगो को बहुत ही simple तरीके से किया था, उसके अंदर hatching मैंने किया था, तो आपको मैं plan में hatching को use करना सिखाऊंगा, तो मैं next वीडियो में आपको plan में hatching करना सिखाऊंगा, तो दोस्तों एक छोटा सा request है आप सभी लोग से, अगर हमारे इस TDP चैनल पर फॉस्टाइम विजिट कर रहे हो, तो चैनल को स मैं उस पर हमेशा update देते रहता हूं, TDP का जिता भी information होता है, सारा information मैं social media पर share करते रहता हूं, आप लोग को जरूर जाके जूरना है, काफी लोग जूरे भी हैं, और मुझे वहां पर support भी किये हैं, तो मैं उन सभी लोग को दिल से धनेवाद भी करना चाहूंगा, और द जरूर से जरूर चैनल से जूरना है, तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्ट्ट वीडियो में, तब तक ले जाज़त चाते हैं, स्वास्त रहें, अपने और अपने पडिवार का ज्यादस ज्यादा ख्यार लखें, सो थैंक्यू सो मुझ दोस्तों